आज मैं आप लोगों के साथ बहुत ही डिलीशियस रेसिपी शेयर कर रही हूँ, कुंदरू आलू का मसालेदार सब्ज़ी, जो ड्राई सब्ज़ी बनाएँगे हम। तो ऑयल में मैं जीरा और प्याज डाल के फ्राई कर ली हूँ। अब मैं इसमें आलू डाल दूँगी। देखिए, आलू को मैं इस तरह से काट ली हूँ। जीरा, प्याज, आलू इस तरह से फ्राई करना है और फिर इसमें देखिए कुंदरू डालूँगी। कुंदरू को टेंडली भी कहते हैं और मैं इसको इस तरह से काट ली हूँ। एक कुंदरू को फोर पीसेस में काट ली हूँ। सभी को अच्छी तरह से मिला देंगे। मिलाने के बाद मैं इसको थोड़ी देर के लिए ढक के पकाऊँगी क्योंकि आलू और कुंदरू बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो जाए, इसलिए दो मिनट मीडियम लो फ्लेम में मुझे पकाना है। ये सब्ज़ी बहुत ही जल्दी बन जाता है और खाने में बहुत ही क्रिस्पी क्रंची लगती है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें आप लोग। मैं आलू के साथ मिक्स करके आलू कुंदरू फ्राई मसालेदार बना रही हूँ। आप लोग बिना आलू का भी बना सकते हैं। तो देखते हैं, ढक्कन हटाते हैं। इसको लो मीडियम फ्लेम में ही अभी पकाना है। और मैं इसमें अभी अदरक लहसुन का पेस्ट डालूँगी। नमक डाल देती हूँ थोड़ा। नमक डालने के बाद भी थोड़ा सा नमक से जो पानी छूटेगा उससे भी कुंदरू और आलू बहुत अच्छी तरह से पक जाएगा। तो मैं नमक डाल दी। नमक डालने के बाद मैं इसको थोड़ा देर के लिए ढक दूँगी। इसको ढक ढक के ही पकाना है आपको। अब मैं इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालूँगी। अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के भी मुझे बहुत अच्छी तरह से इसको फ्राई करना है।
अब मैं इसमें हमारे जो सूखे मसाले हैं, ड्राई मसाले, हल्दी पाउडर एक चम्मच, धनिया पाउडर एक चम्मच, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जितना तीखा खाना आप पसंद करते हैं उसी हिसाब से लाल मिर्च पाउडर डालिएगा। और इसको थोड़ा सा मैं आलू और कुंदरू के साथ बहुत अच्छी तरह से मिला के मैं इसमें टमाटर भी डाल दूँगी। देखिए छोटे छोटे टुकड़े में काटी हूँ टमाटर मैं। और उसके पहले ये देखना बहुत ज़रूरी है, आलू 90 परसेंट तक बॉयल हो जाना चाहिए, क्योंकि टमाटर डालने के बाद आलू लेट से बॉयल होता है। तो टमाटर डालने के बाद मैं इसको अच्छी तरह से मिला लूँगी। मिलाने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए ढक के पकाऊँगी। देखिए कितना अच्छा से लाल लाल फ्राई हो रहा है हमारा। अब मैं इसमें थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर भी डाल दूँगी और इसको भी अच्छी तरह से मिला लूँगी। हमारा आलू कुंदरू फ्राई रेडी है। देखिए, देखने में कितना अच्छा लग रहा है, एकदम गोल्डन ब्राउन क्रिस्पी फ्राई हुआ है। खाने में जितना मज़ेदार लगता है, देखने में भी उतना ही अच्छा लग रहा है। तो मेरा ये रेसिपी आपको पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए और अपना अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए। Thank you, take care, bye bye.